Surface का न्यूमेरिकल कर रहे थे, लास्ट न्यूमेरिकल है Curved Surface का, बहुत इजी न्यूमेरिकल है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Figure shows a curve surface L M which is in the form of a quadrant of a circle of radius 3 metre immersed in the water. If the width of the gate is unity, calculate the horizontal and vertical component of the total force acting on the curved surface. हमको यहाँ पे भी हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वर्टिकल कंपोनेंट निकालना है। सर्कल का रेडियस दिया हुआ है 3 मीटर और इसका विड्थ दिया हुआ है 1 मीटर। फिगर को देखते हैं, ये सर्कल का रेडियस हो गया और ये फ्री वाटर Surface से 1 मीटर नीचे है और इसका विड्थ दिया हुआ है 1 मीटर। ये फ्री वाटर Surface है। तो सबसे पहले हम निकालते हैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या होगा हमारा, ये है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, ये होता है rho g projected area into H bar. तो मैंने इसको एम और एल को प्रोजेक्ट किया है यहाँ पे, तो Curved Surface है, ये प्रोजेक्ट करेंगे तो फ्लैट Surface बनता है, तो इसका लेंथ भी कितना हो जाएगा 3 मीटर। तो सबसे पहले इसका प्रोजेक्टेड एरिया कितना हो जाएगा, 3 इंटू विड्थ इसका 1 है, तो ये हो जाएगा 3 मीटर स्क्वायर। और यहाँ पे और क्या निकालना रहता है हमको, एच बार। तो एच बार क्या हो जाएगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी से फ्री वाटर Surface के बीच का डिस्टेंस, तो एच बार कितना हो जाएगा, ये 1 है और ये कितना हो जाएगा 1.5, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हो जाएगा 1.5, तो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा 1 plus three by two equal to two point five metre H bar. तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकाल लेते हैं हम, ये हो जाएगा rho g projected area into H bar, ये हो जाएगा 1000, जी का वैल्यू हो जाएगा 9.81, प्रोजेक्टेड एरिया हमने निकाला है 3 मीटर स्क्वायर और एच बार है 2.5। तो यहाँ से सॉल्व करते हैं तो एफ एच का वैल्यू आता है हमारे पास 73.57 किलो न्यूटन। ये हुआ हमारा एफ एच हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। इसके बाद एफ वी निकालते हैं, तो एफ वी क्या होगा, ये हमारा हो गया वर्टिकल फोर्स यहाँ पे लग रहा है, तो वर्टिकल फोर्स क्या होगा, ये कर्व एम एल को ऊपर तक प्लॉट करेंगे तो यहाँ तक जो लिक्विड है, यहाँ तक जो लिक्विड आ रहा है उसका जो वेट रहेगा, weight of the volume of liquid, वो क्या रहेगा हमारा वर्टिकल फोर्स एफ वी रहेगा। तो हमारा एफ वी क्या हो जाएगा, weight of the water supported by L M up to free surface. क्या बोल रहा है, L M up to free surface. L M को हम लोग यहाँ तक प्लॉट करेंगे तो जितना भी लिक्विड आ रहा है उसका वेट क्या रहेगा हमारा, एफ वी रहेगा। तो weight of portion U L M S, कितना वहाँ पे वॉल्यूम आ रहा है हमारा M L U S O इतना वॉल्यूम आ रहा है U L M O S. इसको मैं दो भाग में डिवाइड कर सकता हूँ, ये एक भाग हो गया, ये दो भाग हो गया, तो इसका हो जाएगा volume, volume U L O S या weight U L O S जो कि रेक्टेंगल है, और weight of the water in L O M, और इसमें जितना वाटर है उसका वेट एल ओ एम का। यहाँ पे भी वाटर है, ये पूरा फ्री वाटर Surface है, मतलब यहाँ पे पूरा वाटर है। तो हमको दो वेट मिल रहा है, ये, ये वन ये हुआ और ये टू हो गया। तो वेट क्या होता है, rho g into volume of इस एरिया टू का वॉल्यूम हो जाएगा, इसका वॉल्यूम हो जाएगा यू एल एस ओ का, और एक वॉल्यूम हो जाएगा एल ओ एम का। तो यहाँ से हम वॉल्यूम निकाल लेते हैं, volume of U L O S और वॉल्यूम एल ओ एम। तो वॉल्यूम होता है एरिया इंटू विड्थ, वॉल्यूम क्या हो जाएगा एरिया इंटू विड्थ। इसका वॉल्यूम निकालते हैं, इसको मैं ए वन दे देता हूँ, इसको ए टू, तो वॉल्यूम हो जाएगा एल ओ एम के लिए वॉल्यूम हो जाएगा area A one into width है वन, तो इसका एरिया होगा one by four pi R square, R का वैल्यू यहाँ पे है थ्री का स्क्वायर इंटू वन। इसके लिए हो जाएगा ये वॉल्यूम हो जाएगा एल ओ एम के लिए, और volume U S O L के लिए वॉल्यूम क्या होगा area two into width one, तो एरिया टू क्या हो जाएगा ये लेंथ इंटू ये हाइट, तो ये कितना है, ये रेडियस के इक्वल होगा थ्री मीटर के, ये थ्री हो जाएगा three into one, three into one, तो इसका वॉल्यूम थ्री, थ्री होगा थ्री मीटर क्यूब, और एल ओ एम का वॉल्यूम होगा one, one by four pi into R का स्क्वायर। इसको हम इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं तो एफ वी का वैल्यू हो जाएगा, हमको मिलेगा rho g into rho g into volume of U L O S, volume U L O S कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है, three plus one by four pi into R का square, one by four pi into R का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर। तो इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है ये एक हज़ार हो गया, डेंसिटी जी का value nine point eight one, ये हो जाएगा थ्री प्लस, इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा seven point zero six eight तो ये पूरा टोटल सॉल्व करने के बाद आता है ninety eight point seven seven kilo newton. ये हो गया हमारा वर्टिकल फोर्स। तो, तो हमको दो ही चीज़ निकालना था, हॉरिजॉन्टल फोर्स और वर्टिकल फोर्स। बहुत इजी है। वर्टिकल फोर्स में हमेशा ध्यान रखना है जो भी Curved Surface दिया रहेगा उसको ऊपर तक फ्री वाटर Surface तक लेके जाना है यहाँ तक, फिर जितना भी एरिया आएगा या जितना भी वॉल्यूम आएगा वही हमारा क्या रहेगा, एफ वी रहेगा। तो यहाँ पे एफ वी कितना हो जाएगा, weight of the wall, weight of the, weight of the volume of कितना हो जाएगा, U S O M L, ये U L M O S, ठीक। तो हमको जो निकालना था हम निकाल चुके हैं। अगर इस क्वेश्चन में और कुछ भी डाउट है तो वो आप पूछ सकते हैं, बहुत इजी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हम एक चीज़ और निकाल सकते हैं, ये सेंटर जो एफ एच जो लग रहा है, फोर्स जो लग रहा है हॉरिजॉन्टल फोर्स, वो कहाँ पे लगेगा, सेंटर ऑफ प्रेशर पे। तो ये डिस्टेंस कितना होगा, तो ये डिस्टेंस होता है एच स्टार। अगर क्वेश्चन में बोल देगा एच स्टार जो हॉरिजॉन्टल फोर्स लग रहा है सेंटर ऑफ प्रेशर, उसका वैल्यू क्या आएगा, point of application of F H. ये जो हॉरिजॉन्टल फोर्स लग रहा है वो फ्री वाटर Surface से कितने डिस्टेंस पे है, मतलब क्या निकालने बोलेगा, एफ एच स्टार। तो एच स्टार कैसे निकालेंगे हम, एच स्टार हो जाएगा हमारा I G upon A H bar plus H bar. तो सर्कल का आई जी क्या होगा, ये हो जाएगा सर्कल के लिए हो जाएगा, नहीं यहाँ पे सर्कल नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा, फ्लैट Surface आएगा। हमको जो भी स्टडी करना है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के लिए फ्लैट Surface आ जाएगा। तो इसका बी डी क्यू क्या हो जाएगा, one into B D Q upon twelve हो जाएगा। तो ये हो जाएगा बी वन हो जाएगा, डी हो जाएगा थ्री और थ्री अपॉन ट्वेल्व। तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा two point two five metre to the power four. तो यहाँ पे से हम एच स्टार का वैल्यू निकाल सकते हैं। एच स्टार हो जाएगा two point two five, area हो जाएगा three into one, three into one, H bar हमने निकाला है two point five plus H bar two point five. तो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास एच बार का वैल्यू आएगा two point eight metre from free water Surface.
एच स्टार हमको दिख रहा है। एच स्टार किसके किसके बीच का डिस्टेंस रहेगा? Point of application of F H और फ्री वाटर Surface के बीच का डिस्टेंस। इसको भी एग्जाम में पूछ सकता है। बस यहाँ पे ध्यान रखना है जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया रहेगा ये रेक्टेंगल के लिए रहेगा, फ्लैट प्लेट के लिए रहेगा, क्योंकि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जब हम सॉल्व करते हैं तो जो भी स्टडी करना रहता है हमको फ्लैट Surface पे करना रहता है, Curved Surface पे नहीं करना रहता है। मेरे ख्याल से क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। कुछ भी डाउट तो आप पूछ सकते हैं। Okay, thank you.